हेलो एवरीवन, METAMORPHOSIS में मैं फिर से स्वागत करता हूं आपका। मैं नागेंद्र और आप सभी लोगों की आ, साथ साथ मैं भी इस सफ़र के साथ चल रहा हूं, कभी लिटरेचर तो कभी Grammar के साथ। और अब क्योंकि हमें Grammar की सीरीज़ भी शुरू करनी थी तो आज से हम शुरू करेंगे। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इस सीरीज़ में आप जिस तरीके से Grammar सीखेंगे वो आपको अपने जीवन में जुड़ी लगेगी और यही Grammar, यहीं से Grammar में एक अच्छा इंटरेस्ट पैदा होता है। तो शुरू करते हैं। दोस्तों, कभी आपने सोचा है क्या कि English क्या है? जब हम किसी से क्वेश्चन पूछते हैं तो हमेशा एक आंसर आता है कि English एक भाषा है, ठीक है। लेकिन क्या अगर मैं एक क्वेश्चन पूछूं कि भाषा को अगर कहीं पर भाषा बनना हो, यानी कि उसको अपना एग्जिस्टेंस लाना हो, यानी कि what is needed most for a language to be established या टू कम इनटू एग्जिस्टेंस, एक भाषा को अपने अस्तित्व में आने के लिए क्या चाहिए? तो आपको जब आप ढूंढने निकलेंगे तो कुछ आंसर्स मुझे मिलते हैं। एक आंसर आता है कि साउंड, लेकिन साउंड इसका सही आंसर नहीं है, क्योंकि साउंड जो क की साउंड है वो क की साउंड फ्रेंच में भी एक हो सकती है, English में भी, हिंदी में भी और कहीं और भी, वो हर जगह पाई जाती है। ख की साउंड है वो भी हर जगह मिल रही है। तो साउंड चेंज होने पे तो भाषा चेंज होने का मतलब नहीं होता। लेकिन जब हम और गहरा डूबते हैं तो हमें पता चला है, चलता है कि जो साउंड, जिसे हम फोनीम कहते हैं English में, जो मिनिमम यूनिट ऑफ साउंड होती है फोनीम, डिफरेंट फोनीम्स को मिलाया जाता है जब कई साउंड्स को, तो शब्द का निर्माण हुआ। और शब्द की बात करें तो शब्द वो चीज है, वो मिनिमल यूनिट है। उसका आंसर ये है कि शब्द वो चीज है जो कम से कम एक यूनिट होती है जो भाषा बनने के लिए चाहिए। तो minimal unit of language is called word. और मैं आपको दिखा देता हूं कि जैसे ही मैं शब्द चेंज करता हूं तो भाषा चेंज होती प्रतीत होती है। अगर मैं आपसे कहूं कि वाटर, जो कि एक शब्द है जिसका मतलब पानी, तो आप वाटर समझते ही आप समझ जाते हैं कि मैं अंग्रेजी भाषा का उच्चारण कर रहा हूं। लेकिन जैसे ही मैं शब्द बदलूं और मैं कहूं पानी, तो यह हिंदी भाषा है। और जैसे ही मैं अगर हमारे कल्चर की ओर आ जाऊं और मैं बोलूं पानी, तो ये कुमाऊनी भाषा की ओर आपको ले जाता है। यानी कि मैंने सिर्फ तीन शब्द बोले और तुरंत आप तीन भाषाओं में स्विच ओवर करते हैं। इसका मतलब भाषा निर्माण के लिए सबसे मिनिमल यूनिट जिसकी जरूरत है वो शब्द है। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं कि जब से भाषा शुरू हुई होगी तो शब्द आए होंगे सबसे पहले। अब जब शब्द आए तो ये शब्द किस तरीके के आए ये मैं आपको बता दूं कि मानव जीवन जो संकेतों से शुरू हुआ, कुछ साउंड से हुआ, संकेतों से, आवाजों के साथ शुरू हुआ होगा जब भाषा अपने एग्जिस्टेंस में नहीं थी। तो उस वक्त क्या था कि जब सबसे पहले जो शब्द आए तो उन शब्दों को आपस में मिलाया गया और उन शब्दों को मिलाते हुए मान लिया मैं आपके सामने कहूँ खाता आम राम है हिंदी में, ठीक है, और सीधे कहूँ ईट्स मैंगो राम, तो क्या ये एक वाक्य को बना पाएगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो शब्द हैं उनको सिर्फ आपस में जोड़ लेना सेंटेंस को नहीं लेके आया, वाक्यों को नहीं लेके आया, बल्कि जब मैं इनको सही से एडजस्ट करूँ जो मीनिंगफुल हो, जैसे मैं कहूँ राम आम खाता है और राम ईट्स मैंगो, तो यहाँ पर शब्दों को मुझे क्रम से सजाना पड़ा और ये क्रम ऐसा था जो पूरा मीनिंग दे रहा था। तो पूरे मीनिंग देने वाले इस क्रम को ही वाक्य कहा गया, जो बाद में धीरे-धीरे शब्दों के आने के बाद बढ़ा, जब शब्दों के कॉम्बिनेशन या हम उनके निर्माण प्रक्रिया में शब्दों को तरह-तरह के से यूज करने लगे। अब बात यह आई कि जब वाक्य बन गया तो यहाँ से दोस्तों इंग्लिश का बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर शुरू होता है, जो हमें बचपन में ही पता चल जाना चाहिए था। तो कई बार मैंने पूछा कि मेरे पास एक वाक्य है कि Ram eats mango, so students can you change it grammatically, this Ram eats mango into a speech? क्या आप इस राम ईट्स मैंगो को एक स्पीच में परिवर्तित कर सकते हैं ग्रामेटिकली? तो सारे लोग इधर उधर देखने लगते हैं और कुछ ऐसा लगता है कि जैसे मैंने मानो कोई यक्ष प्रश्न आपके सामने आ गया हो, ठीक है, million dollar question, oh my god, ये क्या पूछ लिया सर ने। लेकिन मैं इसी सेंटेंस को आपके सामने स्पीच बनाने जा रहा हूं, आप जरा गौर कीजिएगा। अगर मैं कहता हूं राम ईट्स मैंगो एक सेंटेंस और मैं इस, इसको स्पीच बनाता हूं, तो उसकी स्पीच होगी राम ईट्स मैंगो। ये क्या किया सर, ये तो वही है जो आपने अभी बोला था, इसमें कोई तो डिफरेंस ही नहीं है। जी हाँ, यही सही है। जब तक कोई चीज आपके मस्तिष्क में एक विचार की तरह होती है या फिर आप लिखते हैं, उस समय तक वो वाक्य होता है। लेकिन जैसे ही you utter something through your mouth, जैसे ही वो बोला जाता है तो सडनली इट बिकम्स स्पीच, और इसके लिए कोई ग्रामर के रूल्स की जरूरत नहीं होती। तो जो भी आप विचारों में हैं, जो आप लिख रहे हैं, वो तब तक वाक्य है, लेकिन जैसे ही वो मुँह से आप फूटता है, the moment it spurts out of your mouth, it becomes a speech. और यही स्पीच है, इसके लिए आपको ग्रामर के बहुत बड़े रोल नहीं सीखने रूल्स, ठीक है। तो ये स्पीच का एक कॉन्सेप्ट हमारे बचपन में कभी नहीं समझाया जाता। अब हमने, हमारे पास है सेंटेंस जो शब्दों के कॉम्बिनेशन से है, वो भी मीनिंगफुल कॉम्बिनेशन। अब हमारे पास है स्पीच, जो शब्द मुँह से, जो वाक्य मुँह से निकलेगा उसे स्पीच कहेंगे। अब जो वाक्य मेरे मुँह से निकला उसमें मेरे पास तीन चीजें आपको सामने दिख रही हैं, एक राम, एक आम, एक खाता है, चार हिंदी में, and Ram eats mango English में।
इन तीनों को मैं नंबर देता हूं, number 1 Ram, number 2 eats, number 3 mango. ये जो तीन हिस्से आपको मेरे बोलने में सुनाई दिए, so friends these are called Parts of Speech, क्योंकि जो मैंने स्पीच बोली उसके ये तीन हिस्से थे, and simply these are Parts of Speeches. तो इसे कहते हैं Parts of Speech, जो बिल्कुल बचपन में क्लियर होना चाहिए था इसी फंडामेंटल लेवल के साथ। तो ये था Parts of Speech. अब Parts of Speech की डेफिनेशन क्या निकल के आई कि वाक्य में जो भी हमारे बोलते वक्त स्पीच जितने हिस्सों से बनी होती है वो Parts of Speech है। अब सवाल उठता है कि English भाषा में कितने Parts of Speech हमारे पास होंगे। तो ये सबसे इजी लैंग्वेज है English भाषा, जिसे हम अंग्रेजी भाषा सबसे इजी लैंग्वेज है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मात्र होते हैं 8 Parts of Speech, 8 Parts of Speech. और ये 8 पार्ट्स ही आप इधर से उधर या उधर से इधर या आपस में इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनाते हैं, जैसे परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का टॉपिक होता है उसी तरीके से। और इन्हीं से बनती है अंग्रेजी भाषा, जो right from a simple sentence, ठीक है, to the oratory of great orators, इतने लेवल तक जा सकती है। और इस लेवल तक जाने के लिए हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ इन्हीं Parts of Speech को आगे पीछे बहुत ही डेक्स्ट्रस तरीके से सजाना होता है। तो क्या ये अंग्रेजी भाषा जो इतनी इजी है, इसके वो 8 Parts of Speech क्या हैं? बिल्कुल आप लोग सभी जानते हैं। तो एक बार मैं आप फिर से यहाँ पर लिख देता हूँ, आप जानते हैं लेकिन मैं सिर्फ लिख दे रहा हूँ। तो Noun होता है, नंबर 2 Pronoun होता है, फिर आते हैं Adjective, फिर आते हैं वर्ब, फिर आते हैं एडवर्ब, फिर आते हैं आप प्रेपोजिशन, फिर आते हैं कंजंक्शन, फिर आते हैं इंटरजेक्शन। इस तरीके से आप ये 8 Parts of Speech पूरे करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इन 8 Parts of Speech को किसी भी कॉम्पिटिशन्स में कैसे पूछा जाता होगा और फिर इनको सीखने के लिए हमें क्या करना है। तो दोस्तों, Part of Speech में टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको अपनी स्ट्रेटजी बताता हूं कि हम लोग पहले Part of Speech को जान गए और अब हम इनको कैसे करने वाले हैं। हम ऐसा करने वाले हैं कि एक एक Part of Speech को उठाने वाले हैं, क्योंकि सारी एरर्स इसी में से आती हैं। जो इनका एक्सपर्ट है वो एरर का एक्सपर्ट है। उन Part of Speech को उठाने के बाद हम उनके फंडामेंटल्स पे जाएंगे, यानी real concepts of this, uh, Part of Speech. जैसे Noun है तो उसके क्या कंसेप्ट हैं। कंसेप्चुअल क्लैरिटी के बाद हम आपको जो है सेंटेंस में उसको स्पॉट आउट करना सिखाएंगे कि Noun को कैसे पहचाना जाए उसमें एरर ढूंढने के लिए। और तीसरे लेवल पे हम आएंगे कि उसकी कैसी कैसी एरर्स हैं, क्योंकि एरर्स आपको लगता है कि हमें Grammar नहीं आती, नहीं, इसका एक और बड़ा कारण है कि हमारे आसपास, हमारे स्कूल लेवल में, हमारी बिगिनिंग से और हमारे परिवार में और जहां पर भी हम पढ़े बड़े हुए हैं, उस जगह पे English का जो लेवल था वो इंडियन लेवल के हिसाब से था या फिर सही से सिखाया नहीं गया, या फिर भारतीय परंपराओं में या भारतीय भाषा की परंपराओं में जिस तरीके की अंग्रेजी सिखाई जाती है स्कूल में उस तरीके का था। इस वजह से कुछ ऐसी गलतियां थी हर एक Part of Speech में जो हमारे अंदर मन के अंदर बैठ के घर बना चुकी हैं और उम्र दर उम्र हमारे साथ आज वो इतनी परिपक्व गलतियां हो चुकी हैं कि अब वो हमें बिल्कुल सही इंग्लिश लगती है और वहाँ जो सेंटेंस आते हैं वो हमारे तरीके के सेंटेंस होते हैं और हमें लगता है इसमें नो एरर है क्योंकि हम जो जानते हैं वही सही लगता है। और होता क्या है कि उसका कुछ और ही होता है आंसर जो हमें नहीं आता। तो मैं ये नहीं कहता कि आपको Grammar नहीं आती, बल्कि कई चीज़ें परंपराओं में भी हमारे अंदर इस कदर घुल चुकी हैं कि हम उसकी सही गलती को पकड़ नहीं पाते। तो ये आपको पहले ही टॉपिक से आ, महसूस होगा जब मैं Noun उठाऊंगा। तो <clears throat> मैं जो अगला टॉपिक लूंगा वो होगा Noun से, और Noun से ही हमारी शुरुआत होगी। तो मिलेंगे आपसे उस वीडियो में जहां से हम Noun से शुरू करते हैं। आज का जो इंट्रोडक्शन Parts of Speech था ये यहीं पर ख़त्म करता हूं और आशा करता हूं कि आपको इसमें कुछ ऐसी चीज़ें मैं निकाल के लाया हूं जो रियल में बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत फैक्टफुल हैं। तो दोस्तों मिलते रहिए और ये बात मत भूलेगा कि Metamorphosis को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके कमेंट ही मेरा सपोर्ट है और मेरी इंस्पिरेशन है। Thank you, have a nice day.